सुनील जी, तो क्या योगी आदित्यनाथ दबाव में हैं कि मंगेश यादव का encounter हुआ तो अब एक ठाकुर का encounter भी करना पड़ेगा? क्या अखिलेश यादव के एक ट्वीट में वाकई इतना दम है जो अनुज के पिता कह रहे हैं कि अब तो अखिलेश यादव की इच्छा पूरी हो गई, ठाकुर का encounter हो गया?
देखो कालरा साहब, जिस एसटीएफ पर अखिलेश यादव जी ने सवाल उठाए, उस एसटीएफ को इक्यासी, एट्टी वन राष्ट्रपति पदक मिल चुके हैं। तो ये कोई एसटीएफ ऐसा तो नहीं किसी किसी की सरकार के रहते हुए ज़्यादा encounter कम या जातगत encounter हुए हों तो राष्ट्रपति से उनको पदक मिले हों। और सबसे महत्वपूर्ण बात, यदि अखिलेश यादव जी जिन encounter को लेकर के उठा रहे हैं, 2003 से 2007 मुलायम सिंह यादव मुख्यमंत्री रहे।
हम्म।
पाँच साल का पूरा कार्यकाल नहीं, साढ़े तीन साल के आसपास का कार्यकाल था। चार सौ निन्यानवे encounter हुए, चार सौ निन्यानवे, जो उत्तर प्रदेश के इतिहास में सबसे ज्यादा encounter हुए कम कार्यकाल में।
हम्म। सबसे ज्यादा।
फिर दूसरे नंबर पर आती है मायावती जी की सरकार, तीसरे नंबर पर योगी जी आते हैं। तो encounter की बात की जाए, और सबसे महत्वपूर्ण बात मैं बता दूं आपको, एक छोटा सा एग्जाम्पल आपको मैं दे रहा हूं कि 2005 और 6 में जनपद फिरोजाबाद में छह से ज्यादा encounter हुए, वो सारे के सारे यादव मारे गए थे।
हम्म। हम्म। ये मुलायम सिंह यादव की सरकार के समय में।
मुलायम सिंह यादव की सरकार।
हम्म।
अमिताभ ठाकुर, अमिताभ ठाकुर वहां एसएसपी हुआ करते थे, उन्होंने सारे के सारे यादव जो फिरोजाबाद में थे encounter करके सारा खत्म कर दिया।
हम्म।
और उस समय बड़ा बड़ा सवाल समाजवादी पार्टी ने भी उठाया था। जब मुलायम सिंह, मुझे याद है बहुत अच्छे से कि जब मुलायम सिंह यादव ने सभा की तो उस सभा में मुलायम सिंह यादव जिंदाबाद के नारे नहीं, अमिताभ ठाकुर के जिंदाबाद के नारे लग रहे थे।
हम्म।
और रामजी लाल सुमन ने ये भरे मंच पे कहा कि मुलायम सिंह यादव से बड़े नेता अमिताभ ठाकुर हो गए हैं, जो encounter करके जनता के बीच क्या आप चुनाव लड़ना चाहते हो।
हम्म।
उस समय मुख्यमंत्री के मंच पर ऐसी भद्दी टिप्पणी जो एसएसपी जान पे खेल करके फिरोजाबाद की पुलिस काम कर रही हो और उसकी तुलना उस समय की गई हो कि चुनाव लड़ना है कि आपको चुनाव की तैयारी आप कर रहे हैं।
हम्म।
जनता ने जिस तरीके से उनका सहयोग किया और उस समय एसएसपी को हटाने के लिए एक वरिष्ठ पत्रकार के पुत्र का अपहरण हुआ वहां, और यह षड्यंत्र रचा गया कि पत्रकार जो जहां सहयोगात्मक तमाम रिपोर्ट्स उस समय आ रही थी कि पत्रकारों का विद्रोह कैसे एसएसपी के खिलाफ हो, क्योंकि जब जनता जब एसएसपी के साथ हो जाए तब ऐसी स्थिति में पत्रकार के पुत्र का अपहरण होता है।
और भरी मीटिंग में इस बात के सवाल खड़े होते हैं कि एसएसपी पर सवाल खड़े हुए। तो यह कहना थोड़ा सा मुश्किल है और अखिलेश यादव जी को यह समझना पड़ेगा।
आप कह रहे हैं जो कार्रवाई एसटीएफ कर रही है बिल्कुल जस्टिफाइड है, कोई पक्षपात नहीं है, जात देखकर गोली नहीं मारी जा रही।
नहीं देखिए, मैं जात बिल्कुल नहीं हो सकता, कभी भी नहीं हो सकता ऐसा।
लेकिन फिर यह सवाल भी तो पूछा जाएगा कि क्यों डकैती जैसी घटनाओं में आप आरोपियों को पकड़ नहीं पाते? पहले एक मार दिया फिर दूसरा मार दिया, इनको पकड़ा भी तो जा सकता है। एक, एक सवाल यह भी तो पूछा जाता है कि भाई सजा देने का काम अदालत का है ना।
अब नहीं, बिल्कुल आपका वाजिब सवाल है, लेकिन क्या सामने से गोलियां चलेगी तो इधर से क्या फूल बरसाए जाएंगे क्या? किसी भी व्यक्ति को अपनी जान बचाने का अधिकार भारत का संविधान नहीं देता। यदि पुलिस पर गोलियां चलेंगी तो पुलिस क्या बंदूक और पिस्टल रख करके उनको फूल बरसा के गिरफ्तार करेगी क्या? ये और जातिगत आंकड़े, चाहे योगी जी की सरकार हो, चाहे मायावती जी की, चाहे मुलायम सिंह यादव जी की सरकार रही हो, या जातिगत आप आंकड़े उठा के देखेंगे तो मुझे नहीं लगता कि जातिगत के हिसाब से एसटीएफ ने encounter किए।
हम्म।
और उसके बाद आपने देखा होगा माननीय सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद अधिकतर पूरे देश में अब मजिस्ट्रेटी जांच होती है।
हम्म। हम्म। नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन भी देखता है, मजिस्ट्रेट इंक्वायरी और नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन देखता है encounter को, उसके बाद ही पता चलता है कि ये ठीक था कि नहीं था।
बिल्कुल। तो यदि आपके पास कोई केवल
ठीक है, बाकी सबके पास जल्दी से चलते हैं।
वही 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 मैं थोड़ा।
आलोक जी ठीक ठीक है सर, मैं आऊंगा आपका। आलोक जी, क्या जात देखकर encounter होते हैं? ऐसे इसकी पुष्टि करने के लिए समाजवादी पार्टी के पास कुछ है?
नहीं, जात देख के encounter किया ही नहीं जा सकता। आप एक इमेजिन करो कि रात में तड़के चार बजे बदमाशों ने पुलिस पे फायर कर दिया, तो पुलिस वाले पूछेंगे भैया भैया तुम अपनी पहले जात बताओ फिर हम गोली चलाएं, तो संभव ही नहीं है।
हम्म
ये हमारे नेता हैं जो encounter होने के बाद जाति ढूंढते हैं। लेकिन आप गौर करिए, जब कोई टेररिस्ट होता है, टेररिस्ट अटैक होता है, तो कहते नहीं भाई धर्म मत ढूंढो। अब इस देश में इतना दोहरापन है कि जब आतंकवादी घटनाएं होती हैं तो कहते हैं भाई आतंकवाद का कोई धर्म नहीं होता, लेकिन जब अपराधी होता है तो उसकी जाति होती है।
हम्म सही बात, तो उसकी जाति होती है, सही बात।
तो ये जो दोहरा रवैया है, अपराधी की जाति होना और आतंकवादी का धर्म न होना, ये सीधे संकेत करता है कि आप सिर्फ वोट बैंक के लिए हिंदुओं को डिवाइड करो और माइनॉरिटी कम्युनिटी को यूनाइट करो, यही एक प्रमुख ऑब्जेक्टिव है। और वो किस कीमत पर कर रही है समाजवादी पार्टी या विपक्ष, वो कीमत है देश के लॉ एंड ऑर्डर के मैटर पर। तो इस मामले में कम से कम मेरा मानना है कि जाति नहीं ढूंढनी चाहिए, अपराधी हमेशा अपराधी होता है, चाहे मुलायम सिंह के समय में हो, चाहे मायावती के समय में हो, और चाहे फिर योगी जी के समय में।